आज वाली रेसिपी कोई देखकर पकड़ ही नहीं पाएगा कि हमने बनाया क्या चीज़ से है। ये पनीर चिली manchurian जैसा बिल्कुल दिख रहा है ना। तो इसे बनाएंगे और देखेंगे हमने इसमें क्या क्या इंग्रेडिएंट का इस्तेमाल किया है। तो जिसे भिन्डी नहीं भी पसंद है ना, वो भी इसे ज़बरदस्ती बनवा कर खाएंगे और रेगुलर डाइट में इसे खाएंगे। तो यहाँ पे मैंने आधा किलो भिन्डी लिया है। इसे अच्छे से वॉश कर लेंगे पहले और सूखे कपड़े से ना पोंछ लेंगे ताकि थोड़ा सा भी इसमें वो लसापन आता है ना, वो ना आए। तो इसे अच्छे से हम पोंछ लेते हैं, ड्राई कर लेंगे और उसके बाद ना इसे हम चॉप करेंगे। तो सारा ड्राई हो गया। अब ना इसे क्यूब्स के शेप में कट कर लेंगे इस तरह से, जैसा हम भुजिया के लिए काटते हैं ना, उसी तरह से इसे क्यूब्स की शेप में कट कर लेंगे। तो सारा हमें इसी तरह से कट करना है और ना फैलाकर जिस बर्तन में इसे रखेंगे ना, थोड़ा फैला कर रखेंगे, थोड़ा और अच्छे से ये ड्राई हो जाए। कटने के बाद भी हल्का सा लसापन रहता है ना, वो हट जाए। तो इस तरह से फैला के रख दिया है। अब जो है ना, इसका हम बैटर तैयार करेंगे, इसे हम कोट करेंगे। तो यहाँ पे मैंने डेढ़ कप जितना बेसन लिया है। इसमें आप चावल का पिसा हुआ आटा का भी इस्तेमाल कर सकते हैं, मैंने नहीं किया है। और दो बड़ा चम्मच इसमें दही डालेंगे, अजवाइन डालेंगे एक छोटा चम्मच कलर के लिए ना। यहाँ पे हम आ, हल्दी का पाउडर डालेंगे आधा छोटा चम्मच, लाल मिर्च का पाउडर एक चम्मच और स्वाद के अनुसार नमक डालेंगे और थोड़ा थोड़ा करके पानी डालेंगे। एकदम गाढ़ा बैटर इसका हमें तैयार करना है, बिल्कुल रनी पतला सा बैटर नहीं होना चाहिए, हल्का गाढ़ा। हम मैं कंसिस्टेंसी आपको एंड में दिखाऊंगी। तो लगभग यहाँ पे मैंने एक चौथाई कप पानी का इस्तेमाल किया है और स्पून से बताएंगे तो तीन बड़ा चम्मच, और उतने में ही ये बैटर मैंने तैयार कर लिया है। तो इस तरह का हमें कोटिंग चाहिए, तो थोड़ा थोड़ा करके इसमें हम डालेंगे ताकि हमारा भिन्डी को स्पेस भी मिले और ना अच्छे से ये कोट हो जाए अंदर तक, हमारा जो ये बैटर है ना बेसन वाला, ये अंदर तक चला जाए। तो देख सकते हैं इस तरह का कोटिंग हमें चाहिए। तेल मैंने ऑलरेडी गर्म होने के लिए रख दिया था, तो लो टू मीडियम फ्लेम पे ना इसे हम डीप फ्राई करेंगे। तो ये वाली सब्ज़ी अगर आप बना देंगे ना तो manchurian, पनीर, ये सारी चीज़ें आप भूल कर बार बार भिन्डी की यही वाली सब्ज़ी बनाकर खाएंगे। यकीन मानिए बहुत ज़्यादा स्वादिष्ट बन के तैयार होता है। और जिसे भिन्डी नहीं पसंद है ना, खाने से पहले कोई नहीं पकड़ पाएगा कि ये भिन्डी की सब्ज़ी है। तो इसे इसी तरह से हमें डीप फ्राई करना है। कलर आप अपने हिसाब से डार्क या लाइट गोल्डन ब्राउन रख सकते हैं। तो ये फर्स्ट बैच मैंने डीप फ्राई कर लिया है और इसी तरह से बाकी बचा हुआ भी ना हमें डीप फ्राई करना है। तो फ्लेम को बिल्कुल लो टू मीडियम पे रखेंगे, बहुत हाई फ्लेम पे, क्योंकि अंदर से भिन्डी भी अच्छे से पक जाना चाहिए। तो फ्लेम को हम लो टू मीडियम ही रखेंगे। सारे भिन्डी के ना इसी तरह से हम सारे को तेल में डाल देंगे और डीप फ्राई कर लेंगे। झटपट से बन जाने वाली रेसिपी है, बहुत ज़्यादा कोई इंग्रेडिएंट का भी इस्तेमाल हमने इसमें नहीं किया है। जो बेसिक अवेलेबल चीज़ें हैं ना, उससे बनाकर ये भिन्डी की सब्ज़ी हम तैयार करेंगे। तो सारा इसी तरह से सारे बैचेस को मैंने डीप फ्राई कर लिया है। तो ये हमारा bhindi ka pakoda, इसे ऐसे भी एज अ starter आप सर्व कर सकते हैं।
उसके बाद लेंगे एक पैन, उसमें लेंगे थोड़ा सा तेल, थोड़ा ज़्यादा तेल मतलब दो से तीन चम्मच तेल लेंगे और उसमें डालेंगे एक छोटा चम्मच जीरा, वो अच्छे से चटक जाए ना उसके बाद दो से तीन बड़ा चम्मच इसमें लहसुन बारीक कटा हुआ डालेंगे हम। बिल्कुल manchurian वाला और पनीर चिली वाला स्वाद हमें इसमें देना है ना, तो इसलिए मैंने थोड़ा सा इसको बारीक चॉप करके लहसुन का कली इसमें डाला है। और एक बड़ा साइज़ प्याज का उसे भी बारीक चॉप कर लिया था और वो हम इसमें डालेंगे। तो प्याज को बहुत ज़्यादा हमें पकाना नहीं है, हल्का सा ये गल जाए उसके बाद हम इसमें थोड़ा सा हरी मिर्च स्वाद के अनुसार दो से तीन यहाँ पे मैंने बारीक चॉप करके डाल दिया है। अदरक भी डाल सकते हैं इसमें। एक चम्मच लाल मिर्च का पाउडर, धनिया पाउडर और एक से डेढ़ चम्मच ना हम यहाँ पे आमचूर का पाउडर डालेंगे। थोड़ा सा काला नमक और स्वाद के थोड़ा सा ही हम नॉर्मल नॉर्मल जो नमक होता है ना वो डालेंगे, क्योंकि हमने बैटर में ऑलरेडी पकौड़ा तलते वक्त ना डाला था नमक, तो थोड़ा सा ही मसाले के हिसाब से हम नमक इसमें डालेंगे। सारी चीज़ों को हमने तब तक फ्राई करना है ना जब तक कि इसमें ते अच्छे से तेल रिलीज़ ना होने लग जाए। तो मसाले को हमें अच्छे से भूनना है। तो ये अच्छे से तेल रिलीज़ कर रहा है। तो अब जितना पकौड़ा हमने तल के रखा था ना भिंडी वाला, वो सारा हम इसमें डाल देंगे और अच्छे से इसे ना मिलाते हुए नीचे से, आ, बहुत ज़्यादा हड़बड़ में इसे कुक नहीं करेंगे, हल्का हल्का लो टू मीडियम फ्लेम पे फ्लेम को रखेंगे और धीरे धीरे चलाते जाएंगे ताकि सारे मसाले के साथ हमारा जो भिंडी है वो आ, कोट हो जाए। अभी पानी हमें इसमें नहीं डालना, बहुत ज़्यादा अगर ड्राई लगेगा ना तो बस एक या डेढ़ चम्मच इस तरह से नीचे से उठाते हुए हमें चलाते रहना। थोड़ा सा कस्तूरी मेथी, धनिया हम इसमें डाल देंगे गार्निश करने के लिए। और जब भी आप इसको सर्व करें, गर्मा गर्म सर्व करें, एज अ starter खाए, बारिश का सीज़न चल रहा है ऐसे ही खा सकते हैं ऐसे ऐसे ही बहुत ज़बरदस्त वाली रेसिपी है। रोटी या राइस के साथ भी सर्व कर सकते हैं एज अ side dish. बहुत ज़्यादा ज़बरदस्त वाला रेसिपी है, जिसे भिंडी नहीं भी पसंद है ना, रेगुलरली ये बनवा कर खाएंगे तो यकीन मानिए ज़रूर ट्राई कीजिएगा, सेव कीजिए जब आपको मन करे कुछ अलग खाने का सेम Ingredients के साथ घर के अवेलेबल चीज़ों से, तो ये भिंडी वाली रेसिपी आप ज़रूर ट्राई कीजिएगा। Thanks for watching, enjoy.